दोस्तों तो आज फिर बाजार के अंदर एक कंसोलिडेशन भरा दिन रहा। हम लोगों ने देखा कि बाजार तकरीबन तेईस चार सौ अस्सी के आसपास खुला और वहाँ से खुलते ही बाजार के अंदर एक सौ सवा सौ पॉइंट की अच्छी खासी सेलिंग आप लोगों को देखने को मिली। हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि बाजार अभी भी एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, जो कि देखिए असेंडिंग चैनल है, इसकी टॉप लाइन के अंदर है। दोस्तों अगर आज इस टॉप लाइन की बात की जाए, यानी कि असेंडिंग चैनल के अपर बैंड की बात की जाए, तो ये तकरीबन तेईस चार सौ अस्सी के आसपास बनता था। बाजार बिल्कुल वहीं के आसपास खुला और नीचे की तरफ तकरीबन सौ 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 पॉइंट की मूव देने को मिली। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारी कॉल पे जिस किसी ने ट्रेड लिया होगा और टॉप लाइन के आसपास बाजार को बेचा होगा, वहाँ से उनको कोई ज्यादा तो नहीं कहूंगा, लेकिन साठ से अस्सी पॉइंट का आराम से प्रॉफिट मिल गया होगा। तो दोस्तों चलिए एक बार देखते हैं कि आगे के लिए बाजार टेक्निकल चार्ट्स पर और डाटा पॉइंट्स पर कैसा रहने वाला है। मेरा नाम है संदीप अहलावत, Stocktrainer के हिंदी यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर बाज, बाजार के टेक्निकल पैरामीटर्स की बात की जाए तो मैं आपको लगातार ये असेंडिंग चैनल दिखाते हुए आ रहा हूं। मैंने आपको बताया था कि बाजार अभी भी इसकी जो टॉप लाइन है वहां पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, जो तकरीबन आज की वैल्यू के हिसाब से तेईस पाँच सौ के आसपास बनती है। और अगर कल की बात करेंगे बाजार के अंदर किसी ट्रेड की, तो ये वैल्यू तकरीबन तेईस पाँच सौ बीस, पाँच सौ तीस के आसपास की बनेगी। दोस्तों डाटा, डाटा पॉइंट्स की बात की जाए तो डाटा पॉइंट्स की बाजार की बिल्कुल एक जो रेंज दिखाई दे रही है उसी के अकॉर्डिंग मूवमेंट देते हुए नजर आ रहे हैं। आज आप लोगों ने देखा कि बाजार के अंदर तकरीबन हमें इकतालीस पॉइंट के गेन निफ्टी में देखने को मिले, वहीं ओपन इंटरेस्ट के अंदर तकरीबन जीरो पॉइंट नाइन वन के आसपास की गिरावट देखने को मिली। यानी कि बाजार के अंदर जो रेंज बाउंड ट्रेड थी उसके अंदर जो ट्रेडर्स है वो थोड़ा सा कॉन्शियस नजर आए हैं और अपनी थोड़ी बहुत पोजीशन वहां पर उन लोगों ने हल्की की है। दोस्तों अगर ऑप्शन डेटा की बात की जाए या ऑप्शन चेन की बात की जाए तो पीसीआर रेशो लगातार एक से नीचे बना हुआ है, जो थोड़ा बहुत बियर्स के फेवर में ही जाता है। दोस्तों अगर कोई कॉल या ट्रेडिंग कॉल टेक्निकल पैरामीटर्स के ऊपर बात की जाए आगे आने वाले एक दो दिन के लिए, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि बाजार पिछले चार से पांच दिन से जो इसका अपर बैंड है हमारे असेंडिंग चैनल का, उसका ब्रेकआउट देने की कोशिश तो कर रहा है, लेकिन उसके ऊपर कोई भी क्लोजिंग नहीं दे पाया है। यानी कि ये क्लियरली दिखाई दे रहा है कि जो इसका upper band of ascending channel है वो एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो बाजार जब तक इसके ऊपर की सक्सेसफुल ये क्लोजिंग नहीं देता है, हम अपनी सेल कॉल जारी रखेंगे। जितना भी बाजार आपको तेईस पाँच सौ की रेंज के आसपास मिलता है वहां सेल कीजिए, सौ डेढ़ सौ पॉइंट का एसएल लगाइए और नीचे की तरफ आपको कोई भी अगर डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट की मूव मिलती है तो इंट्राडे में अपना प्रॉफिट बुक करिए और बाजार से अभी के लिए बाहर हो जाइए। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूं आप लोगों को अच्छी लगी होगी। प्लीज हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूं दोबारा अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए ट्रेडिंग करते रहिए। Happy trading.